नमस्कार, सलाम। NewsClick के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। इस बार उत्तर ही नहीं पूर्वोत्तर में भी वोट की जंग है। uttar pradesh अपने चार चरण पूरे कर चुका है और सत्ताईस फरवरी को पांचवें चरण का वोट करेगा, जबकि पूर्वोत्तर का अहम राज्य Manipur पहले चरण के मतदान के लिए तैयार है। Manipur की कुल साठ सीटों के लिए दो चरणों में मतदान है। दूसरा चरण पांच मार्च को होगा। तब तक UP अपना छठा चरण भी पूरा कर चुका होगा और सातवें की तैयारी कर रहा होगा। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। UP की बात तो हम और आप लगातार कई महीने से कर रहे हैं। मुख्य धारा का मीडिया भी पूरी तरह UP पर फोकस है, लेकिन इस बार हम चुनाव चक्र की शुरुआत Manipur से करते हैं। uttar pradesh वालों को भी जानना चाहिए कि पूर्वोत्तर में कैसी राजनीति चल रही है। तो सबसे पहले देख लेते हैं Manipur में क्या है सीटों का गणित। पूर्वोत्तर के इस प्रमुख राज्य Manipur में भी Congress से कम सीटें पाकर भाजपा सत्ता में है। Manipur में विधानसभा की कुल सीटें हैं साठ, बहुमत के लिए चाहिए कुल इकतीस। दो हज़ार सत्रह के चुनाव में Congress के हिस्से में आई अट्ठाईस सीटें, जबकि भाजपा ने हासिल की इक्कीस सीटें। क्षेत्रीय दल नेशनल पीपल्स पार्टी इंडिया यानी एन पी पी आई को मिली चार सीटें, नागा पीपल्स फ्रंट यानी एन पी एफ को मिली चार सीटें, ए I T C यानी ऑल इंडिया तृणमूल Congress को मिली एक सीट। इसी तरह एल जे पी यानी लोक जनशक्ति पार्टी को भी मिली एक सीट। एक सीट निर्दलीय के हिस्से में भी आई। Manipur में वोट शेयर का हिसाब लगाएं तो यहाँ भाजपा ने Congress से करीब एक फीसदी ही ज़्यादा वोट पाया। हालांकि सीट उसे Congress से कम मिली। Congress को अट्ठाईस सीटों के साथ जहां पैंतीस दशमलव तीन फीसद वोट मिले, वहीं भाजपा को इक्कीस सीटों के साथ छत्तीस दशमलव चार आठ फीसद वोट मिले। अन्य क्षेत्रीय दल दस फीसद वोट तक भी नहीं पहुंच सके। एन पी ई पी को मिले महज पाँच दशमलव जीरो आठ फीसद वोट, जबकि एन पी एफ को मिले सात दशमलव दो एक फीसद। एल जे पी ने पाए दो दशमलव पाँच छः फीसद वोट, जबकि तृणमूल Congress को मिले एक दशमलव चार दो फीसद वोट। निर्दलीय ने भी पाँच दशमलव जीरो आठ फीसद वोट हासिल किए और अन्य के खाते में गए छह दशमलव आठ सात फीसद वोट। इस अन्य में नोटा भी शामिल है। NewsClick report. ये तो हुई सीटों के गणित की बात। अब थोड़ा Manipur की राजनीति भी समझ लेते हैं।
भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय स्तर पर जहां एन डी ए यानी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया है, वहीं North East के लिए एन ई डी ए यानी north east डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया है। क्या है Manipur की राजनीति, आइए समझते हैं। दो हज़ार सत्रह में शुरुआत में Manipur में भाजपा का सत्ता का कोई सीन नहीं था, लेकिन फिर भी उसने जोड़ तोड़ से सरकार बना ली। Congress बहुमत से केवल तीन सीट दूर रहकर भी सरकार नहीं बना पाई, जबकि भाजपा ने दस सीटों के अंतर के बाद भी सत्ता हथिया ली। Manipur में भाजपा की गठबंधन सरकार है। इस गठबंधन का नाम है North East Democratic Alliance N E D A, जिसमें तमाम विरोधाभास हैं, लेकिन सत्ता के चुंबक और केंद्रीय एजेंसियों का चाबुक हर जगह काम आ जाता है। केंद्र में सरकार होना इसीलिए फायदेमंद होता है। हालांकि कोरोना संकट के दौरान जून दो हज़ार बीस में BJP की गठबंधन सरकार गिरते गिरते बची। कुल नौ विधायकों ने एन बीरेन सिंह के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार से समर्थन वापस ले लिया, जिसमें भाजपा के भी तीन विधायक शामिल थे, जिन्होंने पार्टी से इस्तीफा दे दिया था। इस तरह भाजपा के तीन विधायक, एन पी पी के चार विधायक, एक टी एम सी विधायक और एक निर्दलीय विधायक समेत कुल नौ विधायक सरकार से अलग हो गए और सरकार अल्पमत में आ गई। लेकिन जैसे राष्ट्रीय राजनीति में गोदी मीडिया ने अमित शाह को चाणक्य का खिताब दे रखा है, वैसे ही उनके नेता हिमंता बिस्वा शर्मा को पूर्वोत्तर की राजनीति का चाणक्य कहने का रिवाज है। कहते हैं कि उनकी चाणक्य नीति से सरकार बचा ली गई। हालांकि इस चाणक्य नीति में जोड़ तोड़ के अलावा Congress नेता और Manipur के पूर्व मुख्यमंत्री ओ इबोबी सिंह पर सी बी आई की ओर से दबाव बनाना भी शामिल था। इसी बीच उन्हें धन के दुरुपयोग के मामले में समन भेज दिए गए। Congress ने इस बीच सरकार बनाने की काफी कोशिश की, हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया, राज्यपाल नजमा हेपतुल्ला से मुलाकात की, लेकिन कुछ काम न आया और भाजपा एक बार फिर अपनी सत्ता बचाने में कामयाब रही और राज्यसभा की एक सीट भी कब्जाने में सफल रही। अब दो हज़ार बाईस में देखना है कि Manipur में कौन ज्यादा सीटें पाता है और कौन कम सीटें पाकर भी सरकार बना ले जाता है। NewsClick report. Manipur पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं हमारे साथी वरिष्ठ पत्रकार शशि शेखर। शशि जी, आपका NewsClick में बहुत स्वागत है।
Thank you sir.
आप लगातार पूर्वोत्तर की राजनीति देख रहे हैं, खासतौर से अब जब Manipur में चुनाव है, उसके मुद्दों को काफी समय से देख समझ रहे हैं।
जी
क्या देख रहे हैं आप, क्या माहौल है, क्या मुद्दे हैं?
आ, सर मुद्दे तो वहाँ बहुत सारे हैं जिस पर मैं बात भी करना चाहूंगा एक एक करके, आ, लेकिन दुखद यह है कि मुद्दे फिर से एक बार पीछे जाते हुए दिख रहे हैं। और जो दो हज़ार सत्रह की राजनीति थी, जो पॉलिटिक्स थी वहां पे, वो फिर मुझे लगता है कि एक बार दोहराया जाएगा। जो मेरी बातचीत वहां पे कुछ लोगों से हुई, स्थानीय लोगों से, मुद्दे जो है वो नेशनल मीडिया में जो डिस्कस किए जाते हैं अफस्पा के मुद्दे, ड्रग्स के मुद्दे, लेकिन इस सबसे बड़ा मुद्दा जो वहां के स्थानीय लोगों का है वो है पानी का, कि वहां ड्रिंकिंग वाटर लोगों को नहीं मिल रहा है। और ये सिर्फ जो वहां के आठ जिले हैं Manipur के, वहां की स्थिति नहीं है, ये मणि मतलब इम्फाल की स्थिति मैं आपको बता रहा हूँ कि अर्बन जो पॉपुलेशन है वो मैक्सिमम पॉपुलेशन आपको टैंकर वाटर पे डिपेंडेंट है पीने के पानी के लिए, जो कि डेढ़ हजार से दो हजार रुपए पर टैंकर वहां मिल रहा है।
जी।
रूरल एरिया की स्थिति यह है, जैसे विष्णुपुर के एक मेरे मित्र है, विष्णुपुर जिला है, वैली का एक जिला है, वहां पे वो बताते हैं कि उन लोगों को पीने का जो पानी चाहिए होता है उसके लिए कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है ठेला लेकर। वो जो ठेला होता है उस पर टैंकर डाल के वो जाते हैं पीने का पानी लाते। इस तरह की स्थिति ऐसे स्टेट में है जहाँ पे, मतलब विष्णुपुर में है, जहाँ पे लोकतक झील है
जहां पर डबल इंजन सरकार है <laughs> Modi ji के शब्दों में।
और डबल इंजन सरकार है, और मतलब इसकी इसकी तो बात ही करना मतलब अच्छा ये वैली है, हिल का भी यही हाल है।
जी जी
उस हिल का जिसके लिए एन बीरेन सिंह ने गो टू हिल का नारा दिया था पिछले साल दो हज़ार इक्कीस में, जब ये चुनावी साल था, दो हज़ार इक्कीस बाईस की बात है, तीन हजार पचास करोड़ रुपए का एक प्रधानमंत्री Modi जी ने एक पानी का एक प्रोजेक्ट घर घर जल पहुंचाने का जो जल जीवन मिशन शक्ति है उसके तहत शुरू किया था।
जी जी
चार दशमलव पांच लगभग साढ़े चार लाख हाउस होल्ड है पूरे Manipur में, सिर्फ सैंतीस परसेंट के यहाँ, जिसमें अर्बन भी है, उनके पास टैप वाटर फैसिलिटी है। और आज तक जबकि पांच साल बीत गए, भाजपा फिर से चुनाव में है, एक बार और चुनाव हो, मतलब होने जा रहा है, रिजल्ट आ जाएगा दस तारीख को, लेकिन पानी की स्थिति यह है। अफस्पा पर जब हम बात करते हैं सर, तो अफस्पा की स्थिति यह है कि कल ही एक वहाँ के जो आ, मेरे मित्र है और दिल्ली में वो पत्रकारिता करते हैं, Manipur के रहने वाले हैं, उनका कहना था, वो गांव से आते हैं वैली से, उनका कहना था कि जब वहाँ लोगों से बातचीत हो रही है तो वो कह रहे हैं कि ठीक है अफस्पा है, लेकिन वो इम्फाल या जो शहरी इलाके हैं वहां तक है, गांवों में इस मुद्दे को लेकर ऐसी कोई स्थिति बनती हुई दिख नहीं रही है।
जी। जी। नहीं
और मेरे दोस्त ये आशंका जता रहे हैं वहां के कि एक बार फिर वही होगा कि जो ड्रग्स का पैसा है, अकूत पैसा Manipur की पॉलिटिक्स में, पहले भी हम लोगों ने NewsClick के लिए एक स्टोरी जो की थी जिसमें पूरे ड्रग्स कार्टेल की बात हम लोगों ने की थी कि कैसे Manipur में ड्रग्स का बहुत सारा पैसा लगा हुआ है Manipur की पॉलिटिक्स में, उसका असर होगा।
जी।
और पिछले चुनाव का रेट मुझे मालूम है, एक वोट का तीन हजार रुपए रेट था, इस बार पता नहीं वो बढ़ भी सकता है शायद। ऐसे में अफस्पा या अन्य जैसे मुद्दे, वहां का एक और बहुत बड़ा मुद्दा है इनर लाइन परमिट। अब उसको लेकर के कानून तो बन गया है, लागू भी कर दिया है सरकार ने कहने के लिए, लेकिन अभी भी वहां स्थिति नाजुक है।
जी।
और नाजुक इस तरह से है कि कभी भी वहां पे हिंसा इनर लाइन परमिट के नाम पे, इनर लाइन परमिट के नाम पे नहीं, जो इनर लाइन परमिट के बहाने इंडिजिनस पीपुल्स का जो क्लैश है बाहरी लोगों से, वो हिंसक
जी। अभी हमने पिछले दिनों देखा भी, पूर्वोत्तर के दो दो राज्य आमने सामने आ गए जिस तरह। जी
आमने सामने आ गए। और ये मतलब Manipur के भीतर है, वहां एक जिला है वैली का ही, जहाँ पे Manipur के जो मैती समुदाय के लोग हैं, जो हिंदू हैं, वैष्णव संप्रदाय से आते हैं, और जो मेजोरिटी है, लगभग सत्तावन परसेंट उनकी आबादी बनती है वहां पे, वैली के लोग हैं। उनका कहना है कि ये बंगाली लोग आकर और हमारे इंडिजिनस जो कल्चर और आइडेंटिटी है उस पर हमला कर रहे हैं।
ये ये लंबा विवाद ये है, ये तो है विवाद।
जी, और
तो पानी विवाद एक महत्वपूर्ण उनका अपना जो समस्या है जो, और ये अफसा और ये और महंगाई बेरोजगारी ये भी वहाँ समस्या है, कुछ वहाँ मुद्दे हैं। बेरोजगारी महंगाई ये किस तरह से देख रहे हैं आप वहाँ?
नहीं, बेरोजगारी महंगाई, बेरोजगारी वहां का North East का Manipur सेकेंड ऐसा स्टेट है जहां बेरोजगारी सबसे ज्यादा है, शायद नागालैंड के बाद सेकेंड टॉप स्टेट है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है जो बातचीत हुई कि वो तमाम मुद्दे बेरोजगारी के मुद्दे हैं, और जहाँ की आधी आबादी और जहाँ का बहुत बड़ा यूथ जो है वो ड्रग्स में फंसा हुआ है। लगभग पैंतीस हजार से ज्यादा ऐसे बच्चे हैं, लोग हैं जो इंजेक्शन के जरिए वो, हालांकि बहुत पुराना डेटा है, वो ड्रग्स लेते हैं, जिससे एड्स की संख्या भी, मरीजों की संख्या वहाँ बढ़ी है, महिलाएं भी वहाँ अच्छी खासी संख्या में है जो ड्रग्स की बात है।
जी जी।
लेकिन मुझे लगता है कि चुनाव के दिन तक बेरोजगारी जैसा मुद्दा मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह से इस चुनाव को प्रभावित करने जा रहा है।
पानी का मुद्दा प्रभावित करेगा आपको ज्यादा ये लगता है?
अब ये पानी का मुद्दा कितना प्रभाव, देखिए अब ये ऐसे इश्यूज है जिसके आधार पर दो हज़ार सत्रह में भाजपा आई थी सरकार में। उसने कहा था कि हम ओकराम इबोबी सिंह का जो पंद्रह साल का जो एक सत्ता था उसमें कुछ नहीं हुआ, हम करेंगे।
जी जी।
अब इस पे इन्होंने पांच साल बीत गए, नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी एक खुलना था, खुल गया है, लेकिन उसको लेकर के वहां की एक एन जी ओ ने मेमोरेंडम दिया प्रधानमंत्री जी को कि अभी तक यहाँ एम्प्लॉय जो है वो परमानेंट नहीं है, वो सारे लोग जो है बहुत कम लोग हैं जो कि एडहॉक पे चल रहा है, मतलब वो पूरी तरह से फंक्शनल नहीं है।
और ये हमने UP के अनुभव से भी अपने बता सकते हैं, बुंदेलखंड में भी पानी की एक बड़ी समस्या है, उसको लेकर किए गए घर घर नल और ये सब, तो वही सब चीजें हैं। पर हमने यहाँ Manipur की राजनीति में देखा, खासतौर से Manipur और गोवा में भी ये देखा उधर, कि कम सीटें पाकर भी भाजपा सत्ता में आ गई पिछली बार। क्या इस बार क्या सीन है? क्या इस बार भी कोई कम सीटें पाकर सत्ता पर काबिज हो सकता है?
सर ये जो पॉलिटिकल सिनेरियो बन रहा है बड़ा मजेदार बन रहा है। दो चीजें मैं कहना चाहूंगा। एक तो जदयू, जदयू बाईस साल के बाद आफ्टर टू डिकेड अकेले वहां चुनाव लड़ रही है और उनचालीस सीटों पर चुनाव लड़ रही है।
जी जी
और उसके कैंडिडेट भी बड़े हाई प्रोफाइल है। मुझे एक दो बात और कहनी है कि भाजपा, जो आपने कहा कि क्या दो हज़ार सत्रह रिपीट होगा, तो इनको जो इक्कीस सीटें आई थी दो हज़ार सत्रह में, अट्ठाईस Congress को आई थी, हिल से दो पार्टियां हैं, एन पी एफ और एक है, मैं आपको देखकर बता रहा हूं,
हाँ जी जी कहिए। जी जी जी
एक है एन पी पी जिसको दो सीटें आई थी और एक एन पी एफ जिसको चार सीटें आई थी, ये दोनों मिल गए थे, इसके सपोर्ट में थे BJP के।
जी
लेकिन मजेदार ये है कि इस बार सब अलग अलग चुनाव लड़।
अलग अलग है जी
एक और बड़ा मतलब अच्छा Manipur में, अच्छा तो नहीं कहेंगे डेमोक्रेसी के लिए, कि Congress के बहुत सारे एम एल ए BJP में गए। इसमें से बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनका नाम सीधे सीधे ड्रग्स रैकेट, मतलब ड्रग्स के ट्रेड में आया था। तो ये केन प्रकार भाजपा ने ऐसे लोगों को अपनी तरफ शामिल किया।
जी जी जी
अब चुनाव परिणाम के बाद क्या होता है, हालांकि मुझे इस बार ये लग रहा है कि जदयू कोई बड़ा खेल वहां पे कर सकती है। उसका हालांकि पोस्ट पोल क्या होता है अभी नहीं कहा जा सकता, लेकिन अभी इस चुनाव में जदयू की एक बड़ी भूमिका हो सकती है। शायद अभी हम लोग इसको इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन कुछ हो सकता है, मुझे ऐसा लग रहा है।
ये फिर अब आगे अभी पहले दौर का चुनाव है, फिर दूसरे दौर का चुनाव पाँच मार्च को होना है। फिर आपसे बात करते हैं, शुक्रिया। Manipur के बाद अब लौटते हैं एक बार फिर uttar pradesh की तरफ। पांचवें चरण में सत्ताईस फरवरी को UP के बारह जिलों की इकसठ सीटों पर मतदान होगा। इसमें अयोध्या भी है और अमेठी भी, और इलाहाबाद यानी प्रयागराज भी। अयोध्या राम मंदिर की वजह से महत्वपूर्ण हो जाती है, तो अमेठी गांधी परिवार के गढ़ की वजह से, जो अब उससे छिन गया है और जिसे पाने का वो दोबारा प्रयास कर रहे हैं। और प्रयागराज प्रयागराज इसलिए याद आ रहा है क्योंकि आपने अभी गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर रेलवे भर्ती की मांग करते नौजवान छात्रों की पीठ पर पुलिस की लाठियों के मार पड़ते देखी होगी, राइफल के बट से लॉज के दरवाजे तोड़े जाते देखे होंगे। ऐसे कई वीडियो आपने देखे होंगे जिसे देखकर आप भी दहल गए होंगे कि हमारे छात्रों के साथ ये कैसा व्यवहार हो रहा है। क्या ये सब चुनाव में प्रभाव डालेगा? तो इस दौर का हाल लेते हैं। सबसे पहले चलेंगे अयोध्या, जिसके नाम पर न जाने कब से जंग है और भाजपा सोचती है कि इस बार भी राम जी उसकी नैया पार लगा देंगे। अयोध्या में ही मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक अरुण कुमार त्रिपाठी जी। अरुण जी, आपका एक बार फिर NewsClick में स्वागत है।
जी धन्यवाद।
आप अयोध्या में हैं। अयोध्या का मतलब है कि जहां कभी युद्ध ना हो, लेकिन अयोध्या के नाम पर ही पूरी चुनावी जंग चल रही है। तो अयोध्या का क्या माहौल है, क्या मुद्दे हैं?
नहीं, अयोध्या के मुद्दे निश्चित तौर पे जो है अभी जो हम लोगों से बातचीत करते हुए आ रहे हैं और फैजाबाद से लेकर के और नए घाट तक, तो उसमें एक मुद्दा तो लोगों की रोजी रोटी का है, लोगों की दुकानें टूटने का है, लोगों को मुआवजा मिलने का है, और दूसरा मुद्दा जो है जो कि भारतीय जनता पार्टी और संघ परिवार की ओर से बनाया जा रहा है, वो हिंदू होने का मुद्दा है, राम की शपथ लेने का मुद्दा है, और जो है वो एक तरह से किसी भी कीमत पर जो है भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार को वोट देने का मामला है। जबकि लोग खुलेआम कह रहे हैं कि उम्मीदवार बहुत खराब है, वो कभी नहीं लोगों से मिलता, आता जाता नहीं, और वो वृद्ध उम्मीदवार है, उसको फिर रिपीट किया है लोगों ने। और बहुत सारे मसले आ रहे हैं अयोध्या में, जो जमीन घोटाला वगैरह हुआ है उसमें भी बहुत सारे संदेह के वातावरण है। लेकिन अयोध्या को अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पर्यटन स्थल बनाया जाना है, एक आकर्षण वो है। लेकिन मैं होता हुआ आ रहा हूँ, मुझे तो अभी बहुत सोया हुआ पुराने ढंग का शहर, और जो है वो जिस दुकान के सामने से मैं गुजरा, पहले आपसे बातचीत करने की कोशिश कर रहा था, नहीं हो पाई। उस दुकान के पंडित जी कह रहे थे कि साढ़े बारह एक बज गए हैं, अभी तक एक रुपए की बोहनी नहीं हुई। इस मेडिकल स्टोर के सामने खड़ा था, वहां भी जो है वो इस बात से परेशान थे कि दुकान बीस फीट है और बाईस फीट तक टूट रही है, साठ हजार पचास हजार मुआवजा मिल रहा है, अभी मिला नहीं।
जी, वो पूरा चौड़ीकरण चल रहा है।
जी
जी जी, तो उसमें कैसे रोजी रोटी चले?
आपने
जी आपने अभी NewsClick में भी लेख लिखा, अयोध्यावादी बनाम अयोध्यावासी, ये क्या है जरा हमारे दर्शकों को बताइए।
जी नहीं, दो तरह के लोग यहाँ पे रहते हैं और मुझे लगता है कि ये इसको राष्ट्रीय स्तर पर भी व्याख्या कर सकते हैं कि कुछ लोग राजनीति के केंद्र में धर्म को ला करके और धर्म और राजनीति का झगड़ालू मेल बनाना चाहते हैं और उसी के आधार पर राजनीति का आख्यान रचना चाहते हैं। दूसरी तरफ ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि राजनीति उनके सुख दुख, स्थानीय मुद्दों, पढ़ाई लिखाई, रोजी और आवास और जो है वो स्वास्थ्य, इन सारे मुद्दों पे हो और उसमें धर्म भी रहे। धर्म की भी अपनी एक जगह है, क्योंकि हमारे संविधान ने अनुच्छेद पच्चीस से लेकर के और पच्चीस छब्बीस में जो है धर्म की स्वतंत्रता दी है, तो उसको भी लोग चाहते हैं। अयोध्या एक धार्मिक नगरी है जहाँ छह हजार से सात हजार मंदिर हैं, तो यहाँ निश्चित तौर पे साल भर ढेर सारे मेले और पर्व लगते रहते हैं, लोग धार्मिक भावना से आते हैं। लेकिन यहाँ लोग जो रहते हैं उनकी अलग चुनौतियां हैं। वो जो है वो रोज उठते हैं, उनके बच्चे पढ़ाई करते हैं, उनके स्वास्थ्य का सवाल है, उनके मकान का सवाल है, तो वो चाहते हैं कि अयोध्या को जो है बार बार डिस्टर्ब ना किया जाए, उनकी रोजी रोटी चलती रहे और अयोध्या के जो रियल इश्यूज हैं वो फॉल्स इश्यूज की जगह पर रिप्लेस हों। राम मंदिर बनाने का फैसला हो चुका है, राम मंदिर बन रहा है, वो जो है सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बन रहा है, ट्रस्ट बन गया है, अब उसमें कोई बाधा डाल नहीं सकता। लेकिन जो एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पर्यटन स्थल बनाने की बात है, वो लोगों की रोजी रोटी छीन कर ना बनाया जाए, वो जो है लोगों की जमीनों को एक तरह से गलत तरीके से बेच करके खरीद करके ना बनाया जाए, वो एक फेयर डीलिंग हो, डेवलपमेंट हो, लेकिन और झूठ ना बोला जाए भगवान श्री राम के नाम पर। श्री राम की जो बातें
जी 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 मैं यही आपसे मैं वही मैं कि राम के नाम पर आ, मैंने कई जगह सुना कि वो अब उनका नारा भी कि हम राम को लाए हैं, पर पीछे से लोग कहते हैं कि हाँ वो राम रहीम को लाए हैं, आसाराम को भी लाएंगे और नाथुराम को भी, नाथुराम उनके एक तरह से राम नहीं नाथुराम। तो ये सब अभी चलेगा, देखते हैं राम के नाम पर वो कितना कामयाब होते हैं, कितना उन्हें वोट मिलता है और कैसे उनकी नैया पार लगती है।
नहीं
फिलहाल बातचीत के लिए शुक्रिया।
नहीं लोगों अच्छा thank.
अब चलते हैं अपने संवाददाता अलीम जाफरी के पास। अलीम जी, आप राम की दूसरी नगरी चित्रकूट घूम चुके हैं, चौथा दौर, पांचवा दौर, छठा दौर, इस सब का चुनाव आप देख रहे हैं। पांचवें चरण का क्या माहौल है, क्या मुद्दे हैं?
आ, सर पांचवें चरण में जहां जहां मैं जा पाया हूं उसमें से चित्रकूट, बांदा, महोबा और कुछ हिस्से जो है झांसी के हैं। और इधर अगर आप आए तो लखीमपुर और सीतापुर, हाँ इसके इसके जो एडजॉइनिंग डिस्ट्रिक्ट्स वगैरह है, जो सबके अपने अपने लोकल इश्यूज हैं इस बार।
ये सब हो गया अभी, हाँ ये तीसरे में हो गए लखीमपुर। जी
और खास करके जो एक चीज मुझे देखने को मिली, जो मैंने ऑब्जर्व किया कि वेस्टर्न UP का जो पैटर्न था किसानों का, वहां पे जिन मुद्दों को लेकर के चुनाव लड़ा गया, चाहे फार्मर्स मूवमेंट हो या गन्ने को गन्ने की जो लेट पेमेंट है या अनएम्प्लॉयमेंट है, उसी पैटर्न पे यहाँ के जो लोकल, जो हम चित्रकूट गए वहाँ पे आदिवासी इश्यूज है और जो उनको नोटिसेस दिए गए, जिसपे एक NewsClick ने रिपोर्ट भी की थी, आ, कैसे दशकों से वो रह रहे हैं वहां पर और अचानक से जो है उनको जंगल खाली करने की नोटिस।
जी हम्म
बुंदेलखंड में चित्रकूट और महोबा और झांसी के जो कुछ हिस्से हैं वहां से एक बहुत बड़ा तबका ये आ, आ, मालूम है हमें कि आ, आ, पलायन करके जो है दूसरे जगहों पे जाता है बिग मेट्रो सिटीज में जॉब के लिए।
जी
तो आ, उनका एक मुद्दा ये भी था कि जब आ, भाजपा एक जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज है जिन पर उन्होंने भरोसा किया था दो हज़ार सत्रह में कि उनके पलायन को रोकने के लिए कोई इंतजामात किए जाएंगे, तो वो नहीं हो पाया।
जी
हमने NewsClick ने बहुत आ, ऐसे गांव का दौरा किया जहां पूरा का पूरा गांव खाली हो गया है और वहां पे सिर्फ आपको बुजुर्ग, बच्चे, औरतें मिलेंगी। पूरा का पूरा गांव तकरीबन बारह महीने में आठ महीने जो है चिमनियों में काम करता है और और क्या कहते हैं सिर्फ दो महीने के लिए जो बारिश का सीजन होता है जून और जुलाई, उसमें वो लौट के आते हैं।
जी
उनकी दुर्दशा इतनी है कि आ, आ, उनसे जो है खरीद फरोख्त किया जाता है और आ, पैसे तय नहीं किए जाते हैं और उनको जो है आ, बोरों की तरह जो है ट्रक में भर के ले जाया जाता है नौकरी के लिए। तो उनका इस बार ये मुद्दा ये है कि आ, हमें कुछ यहाँ चाहिए। उसमें बहुत सारे लोग हमें ऐसे मिले जिन जिनके पास बहुत बड़े तादाद में मनरेगा कार्ड है और उनको मनरेगा में पिछले चार साल से पाँच साल से नौकरियां नहीं मिली हैं, है ना। जिनको नौकरियां जिनको जिनको वर्क जॉब काम मिले हैं उनको पेमेंट नहीं मिला है, तो वो बहुत हताश है इस चीज़ को लेकर के और उनकी कोई सुनवाई नहीं है। बेसिकली बुंदेलखंड में जो फिफ्थ पेज में जो जो जिले बचे हैं इलेक्शन के लिए, वो बहुत बड़ा तबका वहाँ पे दलित है और नॉन ओ बी सी है, जिसमें पासी है और कुर्मी है, इस तरीके के लोग हैं। तो उनका एक बड़ा मुद्दा ये है कि इस बार हमें सेफ्टी चाहिए।
जी जी।
बहुत सारे दलित समाज का कहना ये है, हमने एक स्टोरी भी उस पर की थी कि कैसे दबंगों ने एक दलित बच्चे का हाथ जो है काट दिया था उसको काम ना लेकर के। तो उनका ये है कि हमें सेफ्टी चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, और भाजपा इसमें आ, हमें जो है आ, भरोसा जो दे करके जिस पे हमें वोट दिया गया था वो चीज़ हमें नहीं मिल पाई है। तो हम इस बार जो है आ, ऐसी पार्टी को जो है इंतखाब करेंगे, ऐसी पार्टी को वोट करेंगे जो हमें कम एटलीस्ट हमें डेली रोजगार और हमें सेफ्टी के लिए जो है कुछ ऐसा चीज़ मुहैया कराए ताकि हमें बाहर नहीं जाना पड़े। जी, ये मतलब
जहां तक मेरी जानकारी है आप इस समय गोरखपुर में हैं।
जी, कुशीनगर पडरौना जी।
जी, तो गोरखपुर भी आपने पहले भी घुमा, और तो ये yogi जी की सीट है, hot seat, V I P seat, इसका माहौल क्या आपने देखा, गोरखपुर सीट और गोरखपुर जिला?
आ, सर आ, गोरखपुर और गोरखपुर के आसपास जगहों पे जैसे कि कुशीनगर पडरौना और देवरिया, यहाँ पे होके मैं आया हूँ। और यहाँ पर जो आ, ओम प्रकाश राजभर की जो पार्टी अलायंस में samajwadi party के साथ है, इसका बहुत बेनिफिट देखने को मिल रहा है। जैसा कि हम सब पॉलिटिकल एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जो भारतीय जनता पार्टी का आ, samajwadi party और जो है RLD का परफॉर्मेंस वेस्टर्न UP में रहा है, शायद वो कमोबेश यहाँ देखने को नहीं मिले, पर ऐसा नहीं है। कल मैं पडरौना में था जहाँ पे ओम प्रकाश राजभर की रैली थी उनके एक कैंडिडेट के लिए जो अलायंस के साथ लड़ रहे हैं। बहुत भारी भारी उस वहाँ पे तादाद में लोग वहाँ इकट्ठा थे और सबका मानना ये था मोस्टली जो वहाँ पे थे कि इस बार जो है बदलाव जरूरी है और बदलाव होना चाहिए।
जी
गोरखपुर में भी सर अगर बात करें तो बहुत दिलचस्प है लड़ाई, बहुत आसान नहीं होगा yogi adityanath के लिए, क्योंकि यहाँ पे हर इंसान, हर व्यक्ति, ठेले वाला और कहीं ना कहीं अपने आप को कनेक्ट करता है मठ से, लेकिन उसके दिल में एक ठसक, एक कसक है कि महंगाई, बेरोजगारी और हिंदू मुसलमान, ये कहीं ना कहीं जो है इस देश को, इस प्रदेश को पीछे कर रहा है, जो अब बदलाव की मांग कर रहे हैं। और सबसे बड़ा मुद्दा सर बताता चलूं आपको कि ईस्टर्न UP में वेस्टर्न की तरह स्ट्रे कैटल से जो है आवारा पशुओं से लोग बहुत परेशान हैं, बहुत जी बहुत परेशान हैं।
जी बिल्कुल, आवारा पशु, बेसहारा पशु, जी
और उनका ये कहना है कि हम पाँच सौ रुपया लगाते हैं, पचास हजार रुपया लगाते हैं, इसमें से पच्चीस हजार रुपया तो गाय चर जाती है। तो इस बार सरकार को कुछ, जो भी सरकार आए उसको बहुत कंक्रीट स्टेप लेना होगा इन चीजों से बचने के लिए।
बिल्कुल
अगर मैं पडरौना या कुशीनगर विधानसभा की सात सीटों की बात करूं, जिसमें से पांच ऑलरेडी भाजपा के पास है मेरे ख्याल से, इसमें से लड़ाई बहुत दिलचस्प है और मोस्ट प्रोबेबली जो है एज जो अपर हैंड है वो अलायंस को है।
जी
जी
जी। तो कुशीनगर और गोरखपुर ये सब छठे दौर में तीन मार्च को यहाँ चुनाव होना है। फिर हम आपके पास आते हैं, फिलहाल शुक्रिया जी।
जी जी।
तो आपने देखा कि UP आधे से ज्यादा रास्ता तय कर चुका है। इस दौर में अयोध्या की जंग है, हालांकि अयोध्या के नाम पर पूरे चुनाव में वोट मांगे जा रहे हैं। इसी के साथ Manipur भी अपना मत जाहिर करेगा। फिर मिलते हैं अगली जंग से पहले, तब तक देखते रहिए, पढ़ते रहिए NewsClick और अपना बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद।